हेलो दोस्तों, 7K Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आ जाइए, मैं लेके आया हूं आपके लिए गर्मा गर्म हेल्दी बहुत ही टेस्टी चने वाले RICE. चने वाले RICE आपने अगर नहीं खाए तो मेरी वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। चने वाले RICE बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ये आलू है, चना है और चना हेल्थ के लिए बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों। और अगर ये आपने चावल RICE बना लिए ना एक बार चने वाले, मैं कह रहा हूँ आपके बिल्कुल जबान से उतरेगा ही नहीं ये। और इसमें एक ऐसा INGREDIENTS डालेंगे दोस्तों जिससे इसका टेस्ट इतना अच्छा हो जाएगा ना। अगर आप मेरे को मेरी वीडियो पे बने रहेंगे तो मैं आपको सारे टिप्स बताऊंगा और सभी आप फॉलो करोगे ना किचन में तो आप बहुत ही टेस्टी खाना घर में बना सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है यहाँ पे बासमती RICE, वो भी लंबे वाले। तो आप चावल कोई भी यूज कर सकते हैं दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप बासमती ही ले रहे हैं या आप लंबा लेंगे तभी आपको टेस्ट आएगा, नहीं। आप चावल कोई भी ले सकते हैं, आपके घर में कोई भी चावल पड़े हो आप उसे ले लीजिए। तो सबसे पहले तो चावल को क्या करना होता है, वॉश करना होता है, क्योंकि चावल के अंदर माड़ बहुत होता है। तो माड़ को निकालने के लिए आप दो तीन बार इसे अच्छे से वॉश करिए जब तक कि आपका पानी ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। ये देखिए अभी हम इसको करेंगे तो ये धुंधला हो जाएगा पानी। तो ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट होने तक इसको अच्छे से वॉश करेंगे दो से तीन बार। तो आजकल चावल को दोस्तों बीनने वाला काम तो खत्म ही हो गया। पहले जो परात में लेके लेडीज बैठती थी और उसको साफ करती थी, घंटों घंटों साफ नहीं होते थे, तो आजकल तो वो सिस्टम खत्म ही हो गया। तो आजकल क्या करते हैं, चावल लिया, भिगोया, उसको साफ किया और हो गया। तो ये देखिए ट्रांसपेरेंट हो गया पानी। तो बस इस टाइम तक करना है, क्योंकि स्टार्च बहुत होता है इसके अंदर, स्टार्च से ना चिप चिप करना शुरू हो जाता है। चावल को अगर आप खिला खिला बनाना चाहते हैं तो उसे वॉश जरूर अच्छे से करिए। तो चलिए यहाँ पे लूंगा मैं चने, ये भी रात के भिगोए हुए चने हैं, रात को जैसे भिगो देते हैं और बस उतना ही करना है, कोई उसको पीसना नहीं है, सॉरी कोई उसको उबालना नहीं है, कुछ नहीं करना। बस चने को हमने भिगो कर रखा है और पानी इसका ड्रेन कर देंगे, बस इतना ही करना है। तो चलिए यहाँ पे हम काट लेते हैं आलू। तो आलू मैंने यहाँ पे लिए है बेबी POTATO, जो आजकल छोटे छोटे POTATO आ रहे हैं ना, तो वो ले लीजिए। इनके छिलके भी मत उतारिए, छिलके उतारने का जो, जो असली फ्लेवर जो है ना, असली जो प्रोटीन है वो इसके छिलकों में ही होता है दोस्तों। पर वॉश इसे अच्छे से कर लीजिएगा, ये मत करिएगा कि आप प्रोटीन के चक्कर में इसे वॉश करना ही भूल जाएं। तो ये चीज़ों का आप ध्यान जरूर रखिएगा। तो छोटी-छोटी बातें हैं, अगर आप अपनी किचन में फॉलो करेंगे तो बहुत ही इजी तरीके से आपकी जो किचन की लाइफ है वो इजी हो जाएगी। और मेरा मो-, मेरा मकसद यही रहता है दोस्तों कि आपको बहुत ही इजी तरीके से सब्जी बनाना सिखाऊं, बहुत ही इजी recipe बनाना सिखाऊं जो पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाए। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुकर, तो आज हम कुकर में बनाएंगे। तो कुकर ले लिया है, तो इसमें लिया है मैंने दो चम्मच रिफाइंड OIL। तो तेज पत्ता लिए है, लाल वाली मिर्च ली है। तो ज़्यादा मसाले मैं नहीं डालता क्योंकि गर्मी भी होती है, सर्दी भी होती है दोस्तों। और मैं ये चाहता हूँ कि जो भी खाए उसका पेट ना जले, पेट खराब ना हो, गला खराब ना हो कि मसाले ज़्यादा डाल दिए। क्योंकि हमारी recipe जो ये होती है ना, ये डेली यूज़ की होती है कि आप अपने घर में डेली इस चीज़ को बना सकें।
आप अगर इस तरह से पार्टी फ़ंक्शन में भी बनाएँगे ना दोस्तों तो आपके जो मेहमान आते हैं ना, वो भी आपको ये नहीं कह पाएँगे कि आपने टेस्टी नहीं बनाई। ज़रूरी नहीं है कि मसाला डाल के ही टेस्टी बनता है, आप बिना मसालों के भी ढंग के अगर आप भून के बनाएँगे ना तो वो भी टेस्ट आपको ज़रूर देगा। और पहली बात तो अगर आप प्यार से बनाएँगे ना, प्यार से बनी हुई चीज़ दोस्तों हमेशा टेस्टी ही लगती है। तो चलिए यहाँ पे मैंने ले लिया है आलू और साथ ही में लिया है चना। तो आलू और चने को इसे अच्छे से भून लेना है, पाँच से सात मिनट, दस मिनट इसे अच्छे से भून लेंगे। बस यहीं पे प्रोसेस होता है कि इसे भूनने का जो होता है। तो इसे अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद दोस्तों फिर इसके अंदर हम कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से भून लिया और ये भूनना हाई फ्लेम पर है, इसे लो फ्लेम पर बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो इस तरह से इसे अच्छे से भूनना ज़रूरी है। तो मैं आपको बार बार यही बताता हूँ कि सब्ज़ी को अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं ना तो उसको, उसके साथ मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेहनत अगर आप नहीं करोगे ना तो सब्ज़ी में टेस्ट नहीं आएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल लूँगा इसमें स्वाद अनुसार नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से, क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ पे मैंने लिए एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, यहाँ पे लूँगा मैं आधा चम्मच AMCHUR POWDER, तो साथ ही में लिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लूँगा मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर लेने के बाद दोस्तों इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ये मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद दोस्तों इसे इस वक्त जब आप मसाले डाल रहे हैं ना, तो मसाले डालते वक्त समय इसको लो फ्लेम पर ही रखिएगा, बिल्कुल हाई मत करिएगा। हाई करेंगे तो फिर मसाले जो जलेंगे वो आपके नाक पे घुसेंगे और बहुत सी छींकें आपको आना शुरू हो जाएँगी। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो कटे हुए टमाटर ले लिए हैं, तो दो कटे हुए टमाटर को भी अच्छे से डाल के फ्राई कर लेंगे। फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, मैं आपको बार बार वीडियो में यही बताता हूँ। थोड़ा सा समय लगाइएगा दोस्तों, थोड़ा सा समय से प्यार से बनाएँगे ना तो खाना आपका ज़रूर टेस्टी बनेगा। अपने लिए बनाइए, अपने परिवार के लिए बनाइए, दिल से बनाइए और खुश होके बनाइए। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से भून लूँगा। भूनने के बाद दोस्तों इसके अंदर हम चावल डालेंगे। तो यहाँ पे इसको अच्छे से टमाटर को भी भून लिया है हमने, भूनना बहुत ज़रूरी है, तो इस तरह से भूनते जाएँगे। तो ये देखिए ये भून के तैयार हो गया है मसाला। तो मसाला भूनने के बाद इसके अंदर अब हम जब चावल डालेंगे तो मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आगे आप कुकर में अगर आप चावल बना रहे हैं तो कितनी सीटी आपको चाहिए और कितने देर तक चावल को रखना है ताकि वो चावल आपका बहुत ही टेस्टी बने और चावल एक एक चावल गल जाए और दाना खिला खिला बने। तो इसी बात का ध्यान रखते हैं। तो यहाँ पे जो गैस का फ्लेम है अभी हमने मीडियम रखा हुआ है। तो ये भुन गया है हमारा मसाला। तो अब हम करते हैं चावल की तैयारी। तो चावल हमने भिगो कर रखा हुआ था 10 मिनट। तो कभी भी आप चावल बना रहे हैं तो 10 मिनट उसे जरूर भिगोइएगा। तो ये भीगे हुए चावल है, 10 से 15 मिनट इसे भिगो कर रखे थे। तो भिगोने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे चावल।
तो चावल डालने के बाद भी दोस्तों सीधा पानी नहीं डालना है आपको, तो इसको भी हल्के से फ्राई करना है। इसको भी रोस्ट करेंगे हम चने और आलू के मसाले के साथ और मसालों के साथ, इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही हल्के तरीके से चलाइएगा ताकि आपके चावल टूटे नहीं। अगर आप टुकड़ा यूज कर रहे हैं तो बेफिक्र होकर कड़छी चलाइए दोस्तों। और अगर आप लंबे वाले चावल यूज कर रहे हैं, भीगे हुए हैं, तो थोड़ा सा टूटने का डर रहता है, तो आप थोड़ा सा केयरफुली होकर जरूर चलिएगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। तो ये भी फ्राई करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, इसका भी फ्लेवर जब आप ये फ्राई करके आप जब अगर आप चावल बनाएंगे ना, तो छोटी छोटी टिप्स आपको दे रहा हूँ, इस तरह से भी अगर आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा आपको टेस्ट देगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी चावल लिया है, तो दो कटोरी में पानी डालूंगा इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी डाल चुका हूँ, तो दो कटोरी इसमें पानी डालूंगा। तो पानी हमेशा चावल का डबल ही डालिएगा, अगर आप कुकर में बना रहे हैं तब भी, अगर आप कढ़ाई में पुलाव बना रहे हैं तब भी। तो यहाँ भीगने के बाद एक कटोरी यही वाले मैंने लिए थे चावल, तो एक ही दो कटोरी में डाल दूंगा इसमें पानी। तो दोस्तों पानी डालने के बाद ये नहीं है कि आपने कुकर का ढक्कन उठाया और सीटी लगा दी। ये भी आपको छोटे छोटे टिप्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, कोई अपनी वीडियो में नहीं बताएगा। तो ये जब आपका कुकर बॉयल जब तक इसमें नहीं आ जाता ना चावल में, तब तक आप कुकर को बंद बिल्कुल भी मत करिएगा। तो यहाँ पे हम बॉयल आने का वेट करेंगे और हाई फ्लेम पे वेट करेंगे। तो ये देखिए बॉयल आना शुरू हो गया। तो जब ये बॉयल आना शुरू होगा ना, तभी आप इसका ढक्कन लगाइएगा और बंद कीजिएगा। उसके बाद देखिएगा दोस्तों कितना टेस्टी चावल बनते हैं और चावल के दम और वो जो है ना खिला खिला बनेगा और एक एक दाना पक जाएगा। तो चलिए सीटी आने का इंतजार करते हैं। तो यहाँ मैं लगाऊंगा दो सीटी। तो दो सीटी लगाएंगे दोस्तों अगर आप भी चावल बनाते हैं। एक गिलास चावल है, डबल गिलास पानी है, दो सीटी लगानी है। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा, रेशो आप आप ध्यान रखेगा ना तो दोस्तों बहुत ही इजी तरीके से आप जो है ना चावल बना सकेंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो ये देखिए बनकर तैयार है। और दूसरी बात आपको यही बताऊंगा कि जब तक आपकी स्टीम पूरी निकल नहीं जाए तब तक आप इसकी लिड को बिल्कुल भी मत खोलिएगा। तो ये लीजिए बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी से चने की चावल, चने की काले चने वाले चावल। तो दोस्तों अगर आपने काले चने वाले चावल नहीं खाए हैं ना तो प्लीज एक बार बना के जरूर देखिएगा। तो जो लोग शनिवार का इंतजार करते हैं कि हम काले छोले बनाएंगे, तो वो काले छोले के चने बना लीजिए, दोनों काम हो जाएंगे आपके। एक तो छोले भी बन जाएंगे और चावल भी साथ के साथ बन जाएंगे। तो छोले चावल का काम एक साथ निपट जाएगा और बहुत ही टेस्टी से, बहुत ही यमी से बनकर तैयार हो जाएंगे ये। तो ये लीजिए मैंने कर दिया सर्व और कर दिया डेकोरेट।
तो दोस्तों, अब आपका काम मैंने बिल्कुल आसान कर दिया, ना ही आपको अलग से छोले बनाने पड़ेंगे और ना ही आपको चावल बनाने पड़ेंगे। मैं आपके लिए कॉम्बो ले आया हूँ छोले चावल का। तो ये छोले चावल एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा अपनी किचन में, और ये बच्चे बहुत खुश होकर खाते हैं दोस्तों। अगर मैंने ये बताया ना, ये चावल एक बार ऐसे बना लिए ना तो सभी खुश होकर खाएंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो बनकर तैयार हो गई है। तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो प्लीज़ आप like subscribe, subscribe and share कर लीजिए, ताकि मैं आपके लिए नई नई वीडियो ला सकूं। मेहनत कर रहा हूं तो आपके भी कुछ काम आए मेरी मेहनत। तो बस मैं यही चाहता हूं कि घर के कुछ मसालों से आपको ऐसा ऐसे खाना बनाना सिखाऊं कि जो टेस्ट तो नहीं आता, पर टेस्ट आपको कैसे लाना है वो मैं अपने चैनल पे जरूर बताऊंगा आपको।